जय श्री कृष्णा, राधे-राधे। Welcome बैक टू माय चैनल, जहां हम बात करते हैं लड्डू गोपाल के भोग, वस्त्र और श्रृंगार के बारे में, पूजा पाठ से रिलेटेड। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और ठाकुर जी की कृपा आप सब पर यूं ही बनी रहे और आप सब यूं ही हंसते मुस्कुराते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो आज की वीडियो मैं लेकर आई हूँ शीतला माताकीकथा, पौराणिक कथा है ये। तो चलिए इसे जो है पूजन के बाद अवश्य पढ़ें इस कथा को और सुनें। तो चलिए शुरू करती हूँ। एक गांव में ब्राह्मण दंपति रहते थे। दंपति के दो बेटे और दो बहुएं थीं। दोनों बहुओं को लंबे समय के बाद बेटे हुए थे। इतने में शीतला सप्तमी, इनके यहाँ सप्तमी होती है, सप्तमी या अष्टमी होती है, अष्टमी, शीतला सप्तमी या अष्टमी का पर्व आया। घर में पर्व के अनुसार ठंडा भोजन तैयार किया गया। दोनों बहुओं के मन में विचार आया कि यदि हम ठंडा भोजन लेंगी तो बीमार होंगे और बेटे भी अभी छोटे हैं। इस कुविचार के कारण दोनों बहुओं ने तो पशुओं के दाने तैयार करने के बर्तन में गुपचुप दो बाटी तैयार कर ली। सास बहू शीतला जी, शीतला माता की पूजा करके आई और शीतला माता की कथा सुनी। बाद में सास तो शीतला माता के भजन करने के लिए बैठ गई और दोनों बहुएं, बहुओं के बच्चे रोने का बहाना कर कर घर आ गईं दोनों बहुएं और दाने के बर्तन से गरम गरम रोटला निकाल के चूरमा किया और पेट भरकर खा लिया। सास ने घर आने पर बहुओं से भोजन करने के लिए कहा। बहुएं ठंडा भोजन करने का दिखावा करके घर के काम में लग गईं। सास ने कहा, बच्चे कब से सोए हुए हैं, उन्हें जगाकर भोजन करा लो। बहुएं जैसे ही अपने अपने बेटे को जगाने गईं तो उन्होंने उन्हें मृत पाया। ऐसा बहुओं की करतूतों का फलस्वरूप शीतला माता के प्रकोप से हुआ था। बहुएं बेबस हो गईं। सास ने घटना जानी तो बहुओं से झगड़ने लगी। सास बोली कि तुम दोनों ने अपने बेटों की बदौलत शीतला माता की अवहेलना की है, इसलिए अपने घर से निकल जाओ। आप मेरे घर से दोनों निकल जाओ और अपने बेटों को जिंदा स्वस्थ लेकर ही मेरे घर में पैर रखना। अपने अपने मृत बेटों को टोकरे में सुलाकर दोनों बहुएं घर से निकल पड़ीं। जाते जाते रास्ते में एक दृढ़ वृक्ष आया। यह खजेड़ी का वृक्ष था। इसके नीचे ओरी शीतला दोन, दोनों बहनें बैठी थीं। दोनों के बालों में विपुल प्रमाण की में जूं थीं। बहुओं ने थकान का अनुभव भी किया था। दोनों बहुएं और दोनों बहुएं ओरी और शीतला माता के पास आकर बैठ गईं। उन दोनों ने शीतला ओरी के बालों से खूब सारी जूं निकाली। जुओं का नाश होने से ओरी और शीतला ने अपने मस्तक में शीतल अनुभव किया। कहा, तुम दोनों ने हमारे मस्तक को शीतल ठंडा किया है, वैसे ही तुम्हें पेट की शांति मिले। दोनों बहुएं एक साथ बोली कि पेट का दिया हुआ ही लेकर हम मारी मारी भटक रही हैं, परंतु शीतला माता के दर्शन हुए नहीं हैं। शीतला माता ने कहा, तुम दोनों पापिनी हो, दुष्ट हो, दुराचारणी हो, तुम्हारा तो मुंह देखने की भी योग्य नहीं है। शीतला सप्तमी के दिन ठंडा भोजन करने के बदले तुम दोनों ने गर्म भोजन कर लिया। यह सुनते ही बहुओं ने शीतला माता जी को पहचान लिया। देवरानी जेठानी ने दोनों माताओं का वंदन किया, गिड़गिड़ाते हुए कहा कि हम तो भोली भाली हैं, अनजाने में गर्म खा लिया था, आपके आपके प्रभाव को हम जानते ही नहीं थे। आप हम दोनों को क्षमा करें। हे माता, हमारी गलती को आप क्षमा करें, पुनः ऐसा दुष्कृत्य हम कभी नहीं करेंगे। अपने भविष्य में दोबारा कभी ऐसी गलती हम दोनों नहीं करेंगे। उनके पश्चाताप भरे वचनों को सुनकर दोनों माताएं प्रसन्न हुईं। शीतला माता ने मृतक बालकों को जीवित कर दिया। बहुएं तब बच्चों के साथ लेकर आनंद से पुनः गांव लौट आईं। गांव के लोगों ने जाना कि दोनों बहुओं को शीतला माता के साक्षात दर्शन हुए थे। दोनों का धूमधाम से स्वागत करके गांव में प्रवेश कराया। बहुओं ने कहा, हम गांव में शीतला माता के मंदिर का निर्माण करवाएंगे। चैत्र ही मही चैत्र महीने में शीतला सप्तमी के दिन मात्र ठंडा खाना ही खाएंगी। शीतला माता ने बहुओं पर जैसी अपनी दृष्टि की वैसी शीतला माता आप सब पर अपनी दृष्टि बनाए रखिएगा। श्री शीतला माता माँ सदा हमें शांति, शीतल शीतलता तथा आरोग्य दें। बोलो शीतला माता की जय। शीतल ते शीतले त्वं जगन्माता, शीतले त्वं जगत पिता, शीतले त्वं जगदात्री, शीतलाय नमो नमः। तो ये थी शीतला माता की कथा। अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मैं मिलूंगी न्यू वीडियो के साथ। जय श्री कृष्णा, राधे-राधे।